उत्तर प्रदेश के अमेठी से लोकसभा चुनाव लड़ने को लेकर पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी का बड़ा बयान सामने आया है। इसका जवाब राहुल ने गाजियाबाद में दिया।
राहुल जी, स्वागत है आपका। दोनों नेताओं, जबकि आज प्रचार का पहला चरण समाप्त होने वाला है, आपने मेरे मित्रों को थोड़ा सा कसरत करा दी, वो दिल्ली से यहाँ आए हैं। आपने गाजियाबाद में ही क्यों पीसी की? यूपी और दिल्ली छोड़ के गाजियाबाद में पीसी हो रही है। दूसरा सवाल ये है राहुल जी से कि लोग तो गुजरात छोड़कर पीएम बनने के लिए बनारस आते हैं, आप बाय नाइट चले गए, तो क्या अमेठी या raebareli से आप लड़ेंगे?
ये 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 बीजेपी वाला क्वेश्चन है।
ये पत्रकार का सवाल है।
मैं मैं पहले ही opening opening ball opening ball BJP question, very good, शाबाश। देखिए, अमेठी की बात कांग्रेस का डिसीजन है, जो भी मुझे ऑर्डर मिलेगा मैं वो करूंगा। सीईसी मीटिंग हमारे हमारी पार्टी में सीईसी मीटिंग्स में ये डिसीजन लिए जाते हैं। बट पहला बीजेपी का question, good question, thank you. गठबंधन की पार्टी का सजेशन हो उसको हम सब ऑन बोर्ड करें।
इससे पहले बता दें कि लोकसभा चुनाव में इंडिया ब्लॉक की सहयोगी कांग्रेस और समाजवादी पार्टी ने गुरुवार को यूपी के गाजियाबाद में संयुक्त तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी।
हमारा हमारा असली काम है, हम बातचीत कंसल्ट
इस दौरान कांग्रेस नेता राहुल गांधी और सपा अध्यक्ष akhilesh yadav ने बीजेपी पर तीखा हमला बोला।
और हम लोग जी ट्वेंटी की तरह
राहुल गांधी से जब अमेठी छोड़ वायनाड से चुनाव लड़ने का सवाल किया गया तो उन्होंने तंज कसा और इसे बीजेपी वाला सवाल बता दिया।
इसमें जो आइडियाज हैं वो इंडिया गठबंधन
कांग्रेस सांसद राहुल गांधी का कहना था कि मैं सीटों की भविष्यवाणी नहीं करता।
उनकी आइडियोलॉजी के आइडिया
15 से 20 दिन पहले मैं सोच रहा था कि बीजेपी करीब 180 सीटें जीतेगी, लेकिन
समाजवादी पार्टी का कोई सजेशन हो या किसी और भी इंडिया
आप दोनों लोग अखिलेश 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 जी, राहुल जी, आप दोनों लोग 2017 में साथ साथ आए थे, दोनों ने लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी।
अब मुझे लगता है कि उन्हें 150 सीटें मिलेंगी। हमें हर राज्य से रिपोर्ट मिल रही है कि इंडिया ब्लॉक मजबूत होता जा रहा है। उत्तर प्रदेश में हमारा गठबंधन बहुत मजबूत है और हम बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगे।
और बाईस में आप दोनों अलग अलग हो गए, चौबीस में फिर साथ आए हैं। आखिर क्या वो मोमेंट क्या था जब दोनों के दिल में आया कि हाँ हमको साथ आना चाहिए, जरूरी है?
राहुल ने प्रधानमंत्री मोदी के हाल ही में न्यूज एजेंसी को दिए इंटरव्यू पर भी बयान दिया।
सात साल बाद दोनों के दिल में कब ये मोमेंट आया कि हमको आना साथ?
राहुल का कहना था कि कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री ने एक बहुत लंबा इंटरव्यू दिया है, लेकिन यह स्क्रिप्टेड था और एक फ्लॉप शो साबित हुआ। प्रधानमंत्री ने इसमें चुनावी बॉन्ड को समझाने की कोशिश की जिन्होंने बीजेपी को पैसा दिया।
साथियों, अभी अभी दोनों नेताओं को जाना है।
आपने वो तारीखें क्यों छिपाईं? ये दुनिया की सबसे बड़ी लूट-खसोट वाली स्कीम है।
पहले के पहले हमारा गठबंधन का एक गीत है वो जारी किया जाएगा और हमारे चार उम्मीदवार जो हैं वो राहुल जी और अखिलेश जी से।
ये बात भारत के सभी व्यापारी समझते हैं। जानते हैं प्रधानमंत्री जो सफाई देना चाहते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वहीं सपा सुप्रीमो akhilesh yadav ने कहा कि गाजियाबाद में आज यह प्रेस कॉन्फ्रेंस की इसलिए है क्योंकि वो इंडिया गठबंधन का नाम तक नहीं ले पाते हैं।
इससे गरीबी दूर की जाती
इस बार चुनाव में गाजियाबाद से गाजीपुर तक एनडीए का सफाया होने वाला है।
कि जिस हमारे देश का किसान खुशहाल हो जाएगा,
यूपी वाले तो स्वागत भी बहुत अच्छा करते हैं। इस बार विदाई भी बहुत अच्छे तरीके से होने जा रही है।
दिन देश के किसान को अपनी लागत मूल्य मिलने लगेगा फसल का।
इंडिया गठबंधन नई उम्मीद है। गरीबी दूर करने के लिए हमारे घोषणा पत्र में विजन बताया गया है।
हैं और खासकर इंडिया गठबंधन वो ये बात कह रहे हैं
इंडिया गठबंधन के साथ ही एमएसपी की गारंटी देने का वादा कर रहे हैं। लेकिन जिस दिन केंद्र सरकार किसानों की आय बढ़ा देगी, उसी दिन से गरीबी कम होना शुरू हो जाएगी।
गारंटी को लाभकारी मूल्य देंगे और जिस।